Please subscribe and don't forget to press the bell icon to get notified whenever we upload a new video.
कि महबूबा मुफ्ती दो घंटे के भीतर ही कह देती है, पाकिस्तान के साथ खून खराबे की बात कितनी होगी, अब तो बातचीत होनी चाहिए। उधर सेना एक फ्रंट पे लड़ रही है और यहाँ पर महबूबा मुफ्ती ये बात कर रही है। मैं बाबर कादरी आपका रुख करता हूँ। बाबर कादरी, आखिरकार मेजर आदित्य को इंसाफ मिला जो ना इंसाफी करी थी। अब आपको समझ में आया कि इंसाफ क्या होता है। और भारत के अंदर जब आप सेना का मनोबल तोड़ने की कोशिश करोगे तो कोर्ट भी जवाब देते हैं, क्योंकि वो इंसाफ करते हैं।
अमीश अमीश मुझे आप जवाब देने का मौका देंगे। पहले मैं आज आपकी चैनल पे ये खुलासा करना चाहता हूँ। अभी अभी मुझे ख़बर मिली है कि मेरे ख़ास दोस्त यूसुफ नदीम साहब को अनआइडेंटिफाइड किसी पर्सन ने गोली मार दी और शहीद हो गया। तो मैं इस पोजीशन में ही नहीं हूँ कि मैं बात करूँ आपके साथ इस आपके सेलिब्रेशन पे। ये किलिंग फील्ड है, यहाँ पे कौन कब मरेगा। आप तो दिल्ली में हैं, आप मुंबई में हैं, कहीं पर भी हैं, आप आराम से बात कर सकते हैं और बात सोच सकते हैं, मगर आप हमारी जज्बात को नहीं समझ सकते। यहाँ पे अननोन गनमैन है, यहाँ पे आर्मी है, यहाँ पे मिलिटेंट्स हैं, यहाँ पे चारों तरफ से अफरा तफरी
नहीं नहीं नहीं, फर्स्ट ऑफ ऑल अननोन
शहीद हुआ।
है।
नहीं नहीं,
देखिए, मैं बाबर कादरी आपसे ये कहना चाहता हूँ कि देश के जब जवान शहीद होते हैं तब आपके मुँह से हमने कभी नहीं सुना कि आपने संवेदना व्यक्त करी हो, कभी शोक व्यक्त किया हो।
खुदा के लिए, खुदा आप आपने
गौरव से पूछिए, महबूबा
और मैं आपसे
आपने कब आपने
मुफ्ती ने जो कहा
इतना कहूँगा कि कम से
कब कब नहीं
पाकिस्तान के
कम अगर आप
सुना
मैं
साथ बातचीत होनी चाहिए,
मैंने,
भारत
मैं मैं उनको माफ,
उनका क्या स्टैंड है?
आपने कब
सब
में रहते हैं
नहीं सुना।
लोग एक साथ ना बोले।
मैं चिल्ला चिल्ला के कह रहा हूँ, मैं चिल्ला चिल्ला के हमेशा कहता हूँ कि इस कॉन्फ्लिक्ट को एंड करो, हमें जीने दो, हमारी फ्यूचर जनरेशन्स को जीने दो।
तो कॉन्फ्लिक्ट एंड करने के लिए आपने क्या किया?
हम हम कब तक मरेंगे, हमें हमें समझ नहीं आ रहा है।
जहर उगलने से क्या कॉन्फ्लिक्ट एंड होगा बाबर कादरी? जब आप भारत में रहते हैं, क्या आपको भी भारत के संविधान में, भारत की सेना में आस्था नहीं रखनी चाहिए?
कब हमने जहर उगल दिया? हमने कहा कि हिंदुस्तान, पाकिस्तान और कश्मीरी आपस में बैठे और रेजोल्यूशन करें।
सवाल पूछिए ना आप।
नहीं, पाकिस्तान कहाँ से आ जाता
नहीं, मैं मैं आपको मौका दूँगा।
हम हम मैं
है?
मैं मैं
ये कहता हूँ कि
पाकिस्तान हमारे
मैं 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 मैं
क्या हमने हमेशा,
खिलाफ आतंकवाद की जंग छेड़े और आप भारत के साथ क्यों नहीं खड़े होते?
Gaurav Bhatia hold on, Gaurav Bhatia hold on, Gaurav Bhatia hold on.
भारत की सेना के साथ क्यों नहीं खड़े होते?
मैं समझ सकता हूं बाबर कादरी को थोड़ी तकलीफ हो रही है, लेकिन मेरी एक बहुत बड़ी ऑब्जेक्शन है बाबर कादरी, आपने अनआइडेंटिफाइड मैन टेररिस्ट के साथ भारत की फौज को रखा, कैसे जोड़ दिया आपने?
फौज को जोड़ दिया।
नहीं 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 नहीं, ऑल सरेंडर, मुझे
क्या फौज खतरा है आपके लिए? क्या फौज
देखिए मैं कह रहा हूँ
नहीं पता। एक
खतरा है आपके लिए?
यहाँ पे कश्मीरी जो मरता है वो चारों तरफ से मरता है, वो गोली कहाँ से आती है ये कभी नहीं देखा जाता, मगर जो मरता है वो कश्मीरी ही मरता है।
सेकंड, एक सेकंड सर, सब लोग बोलेंगे डिबेट में तो डिबेट नहीं हो पाएगी। नो, मैं डिबेट को चीखने और चिल्लाने का अड्डा नहीं बनाना चाहता। ये Babar Qadri hear me out, Babar Qadri hear me out.
मैं इसीलिए कहता हूँ कि
नहीं नहीं, बिल्कुल कश्मीरी तो, कश्मीरी तो अभी जो पाक, गौरव रुकिए, गौरव रुकिए, आपका मौका आएगा तब बोलिएगा।
नहीं नहीं, आ, इसमें भी अमीश, अगर किसी व्यक्ति के हाथ में ए के फिफ्टी सिक्स है तो वो कश्मीरी नहीं है, वो आतंकवादी है।
गौरव, गौरव रुकिए, गौरव मैं आपको मौका दूँगा। देखिए चीखने और चिल्लाने से बात नहीं हो पाएगी, मैं सबको मौका दूँगा अपनी बात रखने का, लेकिन बाबर कादरी आप मेरे एक बड़े गंभीर सवाल का जवाब दीजिए। आपने बड़ी अच्छी बात बोली कि कश्मीरी मरता है, कश्मीरी तो शहीद भी हुआ, जो भी अटैक हुआ था रिसेंटली पाकिस्तान का, पाकिस्तान के भेजे हुए पालतू आतंकियों ने जो घुसपैठ करके अटैक करा था, वहां पर भी शहीद हुआ, वो कश्मीरी शहीद हुआ। और आप नहीं, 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 रुकिए, रुकिए, अब आप बात सुनिए, बात सुनिए, hear me out, hear me out, hear me out.
मैंने उस वक्त भी कहा था कि कश्मीरी मर रहा है, मैंने उस वक्त भी कहा था एक मसला है, मैंने ये भी कहा था कि हम इस हम इस चीज़ को पसंद नहीं करते कि कोई हिंदुस्तानी यहाँ पे मरे, पाकिस्तानी यहाँ पे मरे या कश्मीरी मरे। मरता तो इंसान ही है ना। You you are basically war mongers. आपको समझ नहीं आती आप बात क्या करते हैं।
नहीं, it is not about war mongers, it is not about war mongers.
आप आप देखें, इंसानियत इंसानियत मर रही है कश्मीर में, इंसानियत मर रही है कश्मीर में।
ये वॉर मॉन्गर्स की बात नहीं है, ये इंसाफ की बात है। आप मुझे बताइए, मेरे मुल्क पे, मेरे मुल्क के सैनिकों पर वो गोलियां चलाते रहे और हमारी फौज नहीं अटैक करेगी उनको क्या?
इंसाफ ये है कि कश्मीरी मर रहा है। Why don't you understand this? Why don't you understand this? Kashmiri मर रहा है, शर्म करो।
आपको कश्मीरी मरने का बड़ा दुख हो रहा है?
आपको जंग चाहिए, आप जाओ पाकिस्तान के साथ लड़ो, लड़ना है पाकिस्तान के साथ जंग करो, उनको लड़ना है तो आपके साथ लड़े, कश्मीरी क्यों मरे?
बोलिए और कुछ बोलिए, आप बोलिए, बोलिए, तीस सेकंड और बोलिए।
मैं ये कह रहा हूं कश्मीरियों को मत मारो, खुदारा ये कॉन्फ्लिक्ट तो खत्म करो आप, किसी भी किसी भी हालत में हम मरना नहीं चाहते।